जी, सर्दियों का मौसम है और आज मैं लाई हूँ आपके लिए फ़िश के मज़ेदार से समोसे, बहुत ही क्रिस्पी। और यकीनन आपने इससे पहले फ़िश के समोसे नहीं बनाए होंगे। तो अगर आपको आज की मेरी Recipe पसंद आ जाए तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मेरी वीडियो को अपनों के साथ, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलें इस मज़ेदार से समोसे जो हैं वो बनाना शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। तो सबसे पहले हम बना लेते हैं समोसे की डो, जिसके समोसे की डो बनाने के लिए यहाँ मैंने सबसे पहले लिया है यहाँ पर मैदा आधा किलो। इसमें मैंने डाला है नमक वन टीस्पून और वन टीस्पून मैं इसमें डाल रही हूँ अजवाइन। इसे हाथ से हम क्रश कर लेंगे। और हाफ़ टी स्पून मैं इसमें डाल रही हूँ सफ़ेद ज़ीरा। ऑयल डालूँगी मैं इसमें दो बड़े खाने के चम्मच और इसे डाल के अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे। सबसे पहले जो हमने जो मसाले डालने हैं इसमें मैदे में वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। और ये देखें, ये एक मुट्ठी बन रहा है आटा। तो अब हम इसे गूंद लेंगे। थोड़ा थोड़ा सा करके हम पानी शामिल करेंगे, एक साथ हमने पानी नहीं शामिल करना इसमें। हमने इससे रोटी नहीं बनानी, हमने इससे समोसे बनाने हैं। समोसे बनाने के लिए डो जो है हमें सख्त चाहिए, तो हम थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करेंगे और इस डो को गूंद लेंगे। ये देखें, ऐसी डो गूंदी है मैंने। ये देखें कितनी सख्त है, ना ज़्यादा नरम हो ना ज़्यादा सख्त हो। इस तरह से हमने इसकी डो बनानी है। समोसों का आटा जो है वो मैंने गूंद लिया है। अब इसके ऊपर मैं लगाऊंगी थोड़ा सा ऑयल, वन टीस्पून के जितना, और फिर मैं इसे ढक के रख दूंगी ए आधे घंटे के लिए या एक घंटे के लिए रेस्ट दूंगी आटे को मैं। और जब तक हम इसकी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं समोसों की, तो यहाँ स्टफिंग तैयार करने के लिए मैंने लिया है ऑयल, चार खा, बड़े खाने के चम्मच मैंने ऑयल लिया है। इसमें मैंने वन टेबल स्पून जितना लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है। इसे हम लाइट गोल्डन कर लेंगे। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ फ़िश का कीमा। ये हाफ़ के जी के जितना कीमा है। इसे शामिल करके इसका कलर चेंज होने तक पका लेंगे। इसे अच्छे से हम ऑयल में फ्राई करेंगे इसको कि इसकी स्मेल जो है वो ख़त्म हो जाए। और ये देखें, फ़िश ने कलर चेंज कर लिया और पानी भी छोड़ दिया है। जब तक इसका पानी खुश्क हो जाए उस वक्त तक हम इसे पका लेंगे। और यहाँ देखें पानी जो है वो खुश्क हो चुका है फ़िश का। तो अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे।
मसालों में मैं डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून कितना नमक, वन टीस्पून ब्लैक पेपर, काली मिर्च पिसी हुई, हाफ़ टी स्पून हल्दी शामिल करूँगी इसमें मैं, और गरम मसाला शामिल कर रही हूँ वन टीस्पून, और हाफ़ टी स्पून मैं इसमें शामिल कर रही हूँ लाल मिर्च पिसी हुई, और हाफ़ टी स्पून मैं इसमें डालूँगी कुटी हुई लाल मिर्च। और बस यही हमने मसाले इसमें डालने हैं और मसाले डाल के अच्छे से जो है हम फ़िश की भुनाई कर लेंगे। अगर ज़रूरत पड़े तो आप पानी भी इसमें शामिल कर सकते हैं कि मसाले हमारे जले ना। और इसमें अब शामिल करूँगी थोड़ा सा विनेगर, वाइट विनेगर, सिरका, वन टेबल स्पून की जितना शामिल किया है मैंने सिरका, सफ़ेद सिरका। और इसे डाल के अच्छे से मैं इसमें जो फ़िश है इसे अच्छे से भून लूँगी। मसालों का जो टेस्ट है वो फ़िश में आ जाए अच्छे से। हल्दी हमने इस इसलिए डाली है इस फ़िश में कि जो फ़िश की स्मेल होती है वो हल्दी से ख़त्म हो जाती है, तो हमने इसलिए डाली है। मसाले अपने टेस्ट के हिसाब से आप डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। बस हमने अच्छे से फ़िश की भुनाई कर लेनी है। और देखिए माशाल्लाह से ज़बरदस्त सी हमारी फ़िश जो है, मसाला जो अच्छे से भुन चुका है। तो अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ, मैंने लिए थे तीन मीडियम प्याज, इनको मैंने बारीक बारीक सा चॉप किया है, इनको शामिल करूँगी। और तीन मैंने ली थी हरी मिर्च, इनको भी मैंने चॉप कर लिया था। तो इसे डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। हमने पकाना नहीं है इनको, बस अच्छे से मिक्स करना है बीच में। और फिर मैं इसमें शामिल कर दूंगी हरा धनिया। हरा धनिया मैंने लिया था हाफ बंच, आधी गट्ठी मैंने हरे धनिया की ली थी, इसे बारीक बारीक मैंने काट लिया है, तो ये शामिल कर लूँगी। बस इनको डाल के अच्छे से मिक्स करना है और चूल्हा बंद कर देना है और जो स्टफिंग हमने तैयार की है इसे ठंडा कर लेना है।
अगर आपको आज की मेरी Recipe पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप लोग लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को अपनों के साथ, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और जो मेरे चैनल पे न्यू हैं प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। और जिस स्टफिंग हमारी तैयार हो चुकी है, ठंडी हो चुकी है, तो यहाँ पे जो हमने डो तैयार की थी तो आधा घंटा हो गया इसे रखे हुए मुझे। अब मैं इसके पेड़े बना रही हूँ छोटे छोटे से। इस तरह से हमने पेड़े बना लेने हैं। इसी तरह से मैं सारे जो है छोटे छोटे से पेड़े बना लूँगी, इसके बाउल्स बनाकर मैं रख लूँगी। ये देखें, तो मैं इनको बना लूँगी। तो अब मैं एक पेड़ा लूँगी। सबसे पहले हमने आटा डस्ट करना है और इस पेड़े को हमने जो है बेल लेना है। छोटी सी रोटी हमने बनानी है, ना ज़्यादा पतली हो ना ज़्यादा मोटी हो, दरमियानी हमने बेल लेनी है। और यहाँ रोटी जो है वो मैंने बेल ली है समोसे की। ये देखें कितनी थिक रखी है मैंने। इसी तरह से मैं सारी बना के रख लूँगी। और अब मैं जो है इसकी कटिंग करूँगी। आपने जिस शेप के बनाने हो आप उस शेप के बना सकते हैं। तो यहाँ जो है मैं कटिंग कर लूँगी इसकी। और जो हम ये जो कटिंग करके हटा रहे हैं आटा डो जो हमने कटिंग करके हटाई है, इसको हम ज़ाया नहीं करेंगे, इसकी हम जो है नमक पारे बनाएंगे। और ये देखें इस तरह से कटिंग कर लेना है और बीच में हमने जो है स्टफिंग जो बनाई है वो रख देंगे, जितनी आपको पसंद हो, कम या ज़्यादा। और हम यहाँ साइडों पर पानी लगाएंगे इसके कि जो हमारा समोसा है अच्छे से जो है वो बंद हो जाए, खुले नहीं जब हम इसे फ्राई करेंगे। इस तरह से आपने इसको प्रेस करते जाना है और एक कांटे की मदद से आपने इस पे डिज़ाइन बना लेना है। ये देखें इस तरह से आप बना लीजिएगा। और जी माशाल्लाह से हमारा समोसा जो है वो रेडी है। और अब जो है मैं दूसरी शेप का बनाऊंगी समोसा। आपको जो जो जैसे पसंद हो आप वैसे बना सकते हैं।
इस तरह से मैंने बना लिया है और इसके अंदर मैं स्टफिंग रख लूँगी। फ़िश के समोसे वाकई बहुत ही मज़े के बनते हैं। मैंने भी फ़र्स्ट टाइम ही बनाए हैं, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा इनको। और जी हमारा ये भी जो समोसा है रेडी हो चुका है। इसी तरह से मैं सारे बना के रख लूँगी। ये देखें मैंने बना लिए हैं, आप इसी तरह से इनको फ्रीज़ भी कर सकते हैं। और इस वक्त जितने मुझे बनाने होंगे मैं उनको फ्राई कर लूँगी। और यहाँ पे ऑयल लिया है मैंने अपनी छोटी सी कढ़ाई में, तो मैं समोसों को जो है वो फ्राई कर लूँगी। आप इसे केचप के साथ खाएं, ग्रीन चटनी के साथ खाएं, बहुत ही मज़े के लगते हैं। बहुत ही क्रिस्पी बने थे समोसे। आजकल सर्दियों का मौसम है और फ़िश खाने में तो वैसे ही बहुत ही मज़े की लगती है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस Recipe को। तो यहाँ समोसे जो है मैंने फ्राई कर लिए थे और अब मैं बना रही हूँ नमक पारे। जो हमने डो कट की थी, आटा जो हमने कट किया था उसे हमने ज़ाया नहीं किया है, तो उसके हमने नमक पारे बना लिए हैं हमने। बहुत ही मज़े के बने थे ये भी। ये देखें, अब आप देख सकते हैं हमारी एक चीज़ से दो दो चीज़ें बन चुकी हैं। एक डो से हमने दो दो चीज़ें बनाई हैं, समोसे भी बना लिए और नमक पारे भी बना लिए हैं हमने, डबल मज़ा। तो अब मैं इसे डिश आउट कर लेती हूँ। और मज़ेदार से देखें हमारे समोसे और नमक पारे बिल्कुल रेडी हैं। Recipe पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, खुश रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।